जब इंसान रूपी मानुष इस दुनिया में आया तो उसके पास कुछ भी नहीं था, ना जुबान, ना घर और ना ही कपड़े। जी हाँ, वो नंगे ही घुमा करते थे, वो भी बिना किसी परेशानी और शर्म के। खैर, दिन में शिकार करते और रात को पैर फैलाकर सो जाते, चाहे सर्दियां हो या गर्मियां। बस यही जिंदगी के मसले थे बेचारों के। लेकिन इसके साथ साथ उन्होंने बहुत कुछ सीखा भी, जैसे पत्ते पहनना, शिकार करना और आबादी बढ़ाना। बहुत सारी आबादी। एक रात मौसम बेहद खराब था, बारिश होने वाली थी और हमारे एंसेस्टर पैर फैलाकर सो रहे थे कि तभी अचानक बिजली गरजी और एक मानुष की आंख खुल गई। उसने देखा कि ये रोशनी कहां से आ रही है कि तभी एक बार फिर बिजली गरजी और उसने एक पेड़ में आग लगा दी। इस बार सारे मानुष चीखें मारते हुए जाग गए और आग देखकर उनकी हालत खराब हो गई और फिर सर पर रखे पैर और भागना चालू। लेकिन उस पहले मानुष को इसमें कुछ इंटरेस्टिंग दिखा। आगे की कहानी अगले पार्ट में अगर आप देखना चाहते हैं तो Subscribe करिए।
Wait. I will teach you a lesson. Wait.
जय हो Adimanav.
I will teach you a lesson.